सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल संजीब मिस्रा को और प्रेस करिए बेल आइकॉन पर हर तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा राची सहर के 5 रेलवे स्टेशनों के बारे में तो देखते रहे इस वीडियो को अंतक और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही वीडियो को सेयर करके इस चैनल को सपोर्ट करें नमबर वन राची रेलवे स्टेशन दोस्तों राची सहर के प्राइम लोकेशन में स्थित साउथ हिस्ट रेलवे जोन के राची डिविजन का हेट कौर्टर है राची रेलवे स्टेशन जंक्सन कुल छे प्लेटफॉर्मों वाला ये स्टेशन अपने साब सफाई के लिए पूरे भारत वर्ष में चर्चित है नमबर दो हटिया रेलवे स्टेशन राची बिर्सामुंडा एयरपोर्ट से तक्रीबन एक किलोमेटर की दूरी परिस्थित हटिया रेलवे स्टेशन राची के प्रमुख रेलवे स्टेशनों में से एक है साउथ इस्टन रेलवे जोन के राची डिविजन के रेलवे हब कहे जाने वाले हटिया रेलवे स्टेशन से भारत के कई मुख्य सहरों जैसे राउरकेला, भुवनेश्वर, कोलकाता, पटना और दिल्ली के लिए प्रती दिन ट्रेने खुलती है नमबर तीन नामकूम रेलवे स्टेशन राची रेलवे स्टेशन से भारत के मुख्य सहरों के लिए खुलने वाले लगभग प्रत्य ट्रेने नामकूम रेलवे स्टेशन से होकर गुजरती है राची रेलवे स्टेशन के एक स्टेशन पहले स्थित नामकूम रेलवे स्टेशन से राची सहर पहुचने के लिए बस और और आटो की भी सुविधा उपलब्ध है नमबर चार ताटी शिल्वे रेलवे स्टेशन दोस्तों राची रेलवे स्टेशन से खुलने वाली ट्रेने नामकूम रेलवे स्टेशन के बाद ताटी शिल्वे रेलवे स्टेशन पहुचती है रेजर्वेशन काउंटर्स, वेटिंग रूम्स, वेहिकल पार्किंग और अन्य सुविधाओं से युक्त ये स्टेशन राची रेलवे स्टेशन से तकरीवन 10 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है राची रेलवे स्टेशन से खुलने वाली कई एक्सप्रेश और लोकल ट्रेनी ताटी सिल्वे रेलवे स्टेशन में रुकती है नमबर पाँच, अर्गोडा रेलवे स्टेशन अरगोडा रेल्वे स्टेशन राची सहर के हृदय कहे जाने वाले असोक नगर के करीब स्थित है यह रेल्वे स्टेशन राची लोहरदगा मुख्य लाइन पर स्थित है राची रेलवे स्टेशन से यह रेलवे स्टेशन तकरीबन दो किलोमेटर की दूरी पर स्थित है तो दोस्तो ये थी राची सहर के पाँच प्रमुख रेलवे स्टेशन तो राची सहर के किस रेलवे स्टेशन को आप ज्यादा पसंद करते हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सेयर कर ले साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद